आज Sangeeta Cooking में क्या बनने जा रहा है? आज Sangeeta Cooking में बनने जा रहा है मक्की के आटे और उसमें मेथी डाल के पराठे। और देखिए बिल्कुल पतले पतले पराठे हैं और इस मक्के के आटे को हमने ठंडे पानी में ही मिलाया है। तो मैं आपको दिखाऊंगी ये कैसे बनता है। सर्दियों में मक्की ज़रूर खाना चाहिए, ये काफ़ी गर्म करता है और बच्चों को दीजिए तो ऐसे पराठे बना के वो ज़रूर खाएंगे। तो इसके लिए हमने क्या किया, मैं अभी आपको दिखाती हूँ। इसके लिए हमने लिया मक्की के आटे, ये कच्चे मक्की के आटे हैं और इस मक्की के आटे में हमें क्या-क्या मिलाना मैं दिखाती हूँ। और मेन बिल्कुल नहीं, फिर भी बिल्कुल बहुत सॉफ्ट पराठा, मक्की के आटा ऐसे भी सॉफ्ट होता है। तो इसमें हम डाल देंगे चॉप्ड किया हुआ प्याज और चॉप्ड किए हुए हरी मिर्ची। और इसके बाद इसमें हमें डालना है अजवाइन। अजवाइन डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे हाफ टेबल स्पून ये स्वाद अनुसार नमक और हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर आप हम लोग कि हर खाने में चाहे वन पिंच ही डालें, पर डालते ज़रूर हैं। तो और इसे दे डाल, इसमें हमने मेथी के पत्तों को अच्छे से धो लिया और बारीक बारीक काट लिया है। क्वांटिटी आप अपने आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, कम कम भी डाल सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने डाल दिया मेथी के पत्ते जिसे हमने बारीक काट लिया है। और अब हमें इसे अच्छी तरह से मिलाना है, पहले पानी नहीं डालना है, इस मत अच्छे से मिलाते हुए ताकि जो भी पानी और हो वो ऑब्जर्व कर ले। उसके बाद हम इसमें ठंडे पानी को ही थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे मिलाएंगे। मक्की का आटा में आप जितना पानी डालेंगे ये पानी बहुत ऑब्जर्व करता है, तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे हमें सख्त डो नहीं बनाना है, बिल्कुल थोड़ा गीला ही डो बनाना है। तो इसे देखिए हमने एक गीला डो बना दिया और अब देखिए बिल्कुल सॉफ्ट डो है, ये बिल्कुल सूखा नहीं है, क्योंकि गीला गीला डो और क्योंकि इसे हम थोड़ी देर छोड़ेंगे तो क्या होगा, ये पानी को ऑब्जर्व कर लेगा। तो फिर इसमें अगर कम लगेगा तो हम थोड़ा पानी डालेंगे। तो अब क्या करेंगे, हमें पंद्रह से बीस मिनट तक इसे हमें ढक के छोड़ देना है ताकि ये और भी सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए हमारा डो देख लीजिए, अगर आपको पानी कम लगे तो आप थोड़ा और डाल के इसे बिल्कुल ही नरम सा डो बनाइए। और अब इसे मैं आपको बेल के दिखाती हूँ। तो हमने एक पेड़ा ले लिया, हम रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा ही बड़ा पेड़ा लिया, ज़्यादा नहीं। और हमने चकले पर या स्लैब पे आप जहाँ बेलते हैं उस पर थोड़ा आटा लगा लें और उसके बाद उसे हम हल्के हाथ से बेलेंगे। जो बहुत एक्सपर्ट लोग होते हैं वो बिल्कुल आराम से बेल लेते हैं, पर मैं आपको बोल के दिखाती हूँ इसे कैसे बेलना है। तो इसे गोल गोल हाथों से घुमाते हुए हमें इसे बेलना है, बहुत गोल ना भी हो तो भी कोई बात नहीं। तो देखिए इसे हमें अच्छे से बेल दिया और बिल्कुल पतला हमने पराठा बेला है। और इसे मैं आपको सेक के भी दिखाऊंगी, बिल्कुल नहीं टूटेगा और फूला फूला सा पराठा बनेगा। तो देखिए हमने बेल लिया और ये टूट भी नहीं रहा।
तो अब हम इसे क्या करेंगे, एक तवा को गरम करेंगे। एक और मैं आपको बेल के दिखा देती हूँ। तो देखिए हमने एक पेड़ा लिया और उस आटा लगाते हुए, और जब हम आटा लगाते हैं उस वक्त मक्की का आटा नहीं, गेहूँ के आटा को यूज़ कीजिएगा। तो इसे हमने हल्के हाथ से हमें बेलना है, ये बिल्कुल नहीं टूटेगा। और किनारे थोड़ा फटता है तो उसे आप हाथों की सहायता से बराबर कर सकते हैं। देखिएगा मैं आपको हाथों की सहायता से दिखाऊंगी, ये बिल्कुल अच्छे से बेल जाएगा। तो आपको भी लग रहा होगा कि अरे मक्की के आटे का रोटी इतना पतला और बेलन से कैसे बेल रहा है, तो मैं आपको सामने ही दिखा रही हूँ बिल्कुल अच्छे से। और इसे हाथों से हम अच्छे से गोल कर देंगे और तवा जब अच्छा गर्म हो जाए तो हमें इस पर पराठे को डाल देना है और एक तरफ अच्छे से सिक जाए तब हम इसे पलट देंगे। और दोनों साइड अच्छे से पलटते हुए हम इसमें घी, रिफाइंड तेल आपकी इच्छा जो हो आप इसमें लगाएं और इसे अच्छे से सेक लें। तो देखिए हमारा पराठा बिल्कुल नहीं टूट रहा है। आपको देख के लग रहा होगा कि ये तो गेहूं के आटे का ही पराठा है, तो नहीं, ये मक्की के आटे का ही पराठा है। और जो बच्चे मक्की आटा बिल्कुल नहीं खाते, आप इस प्रकार उनको बना के दे दीजिए, वो ज़रूर खाएंगे, उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि ये मक्की का आटा है। तो देखिए हमारा पराठा कितना बढ़िया से सिक गया। तो मैं एक और डाल के आपको दिखा देती हूँ, ये भी नहीं टूटेगा। तो अच्छे तरह से हम इसे पलटेंगे और उस सेम उसी प्रोसेस से हम इसमें घी तेल लगाएंगे और उसे अच्छी तरह से हमें दोनों साइड से सेक लेना है। तो आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और Makki ka paratha कौन-कौन बनाता है एक बार हमें ज़रूर बताएं, किसके किसके घर में ऐसे पराठे बनता है ये पराठा। तो प्लीज़ जो लोग हम जो हमारे सब्सक्राइबर हैं वो वो तो ठीक है, पर जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं, नए देख रहे हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और आपको पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि आपका एक लाइक कमेंट हमारे लिए बहुत ही मायने रखता है। तो इस प्रकार हमने Makki ka paratha और मिक्स साग और साथ में हमने कुतरी काटा साग की रेसिपी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर दूंगी। Thank you.